इतिहास संयुक्त राज्य अमेरिका की राजकीय यात्रा एक प्रतिष्ठित और अद्वितीय सम्मान है जो अमेरिकी राष्ट्रपति अपने करीबी दोस्तों और सहयोगियों को देते हैं। आखिर इसकी इतनी चर्चा क्यों हो रही है, चलिए इसको जानते हैं। नमस्कार, मैं साक्षी चौहान और आप देख रहे हैं NAZAR TODAY. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 21 जून से संयुक्त राज्य अमेरिका की अपनी पहली राजकीय यात्रा शुरू कर चुके हैं। मोदी की अमेरिकी की राजकीय यात्रा को दोनों देशों के बीच बढ़ती नज़दीकियों का संकेत माना जा रहा है, जबकि मोदी आधिकारिक यात्राओं पर और क्वाड नेताओं की बैठक जैसे बहुपक्षीय कार्यक्रमों में भाग लेने के लिए कई बार संयुक्त राज्य अमेरिका गए हैं। ये उनकी पहली राजकीय यात्रा है। राजकीय यात्रा दो देशों के बीच राजनयिक आदान प्रदान का सर्वोच्च एक रूप है। इस वीडियो में हम बताएंगे कि राजकीय यात्रा का अर्थ क्या है, मोदी की आगामी राजकीय यात्रा किस प्रकार महत्वपूर्ण है और संयुक्त राज्य अमेरिका में राजकीय यात्राओं का इतिहास और विकास क्या है। चलिए पहले जानते हैं कि राजकीय यात्रा आखिर होती क्या है। एक राजकीय यात्रा आधिकारिक यात्राओं और बहुपक्षीय कार्यक्रमों में भाग लेने की यात्राओं से इस तरह भिन्न होती है कि इसमें बहुत अधिक धूमधाम और प्रदर्शन शामिल होते हैं। इसके अलावा राजकीय दौरे में आमतौर राष्ट्र अध्यक्षों के लिए होता है, शासन अध्यक्ष के लिए नहीं। इस तरह मोदी की यात्रा महत्वपूर्ण है क्योंकि वह सरकार के प्रमुख हैं, राज्य के प्रमुख नहीं। भारत का राष्ट्रपति राज्य का प्रमुख होते हैं। अनेक बैठकों के अलावा आधिकारिक यात्राओं में कभी-कभी एक आधिकारिक रात्रि भोज भी शामिल होता है, लेकिन औपचारिक शाम के कपड़ों में मेहमानों के साथ एक शानदार राजकीय रात्रि भोज नहीं। परिभाषा के अनुसार एक राजकीय यात्रा के आधिकारिक यात्रा की तुलना में अधिक धूमधाम और समारोह शामिल होता है। अमेरिकी विदेशी विभाग में ग्लोबल पब्लिक अफेयर यानी कि बीजीपीए राजकीय रात्रि भोज राजकीय यात्रा का मुख्य आकर्षक है, जिसमें संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति और प्रथम महिला व्हाइट हाउस में अतिथि नेता का मेजबानी करते हैं। एक राजकीय रात्रि भोज जो हमेशा एक राजकीय यात्रा को सामाजिक उच्च बिंदु होता है कि योजना सावधानी पूर्वक बताई जाती है। अक्सर महीनों पहले से इसकी तैयारियां शुरू हो जाती हैं। मेन्यू में आमतौर पर भोजन और वाइन शामिल होता है जो सम्मानित मेहमान की पाक परंपराओं को दर्शाता है, लेकिन एक अमेरिकी मोड़ के साथ। ये प्रतिनिधित्व करता है कि मेजबान देश और सम्मानित अतिथि के बीच की मित्रता को।
जाने माने अमेरिका ऐतिहासिक मैथ्यू कॉस्टेलो ने पीटीआई भाषा को बताया कि अमेरिकी राजकीय यात्रा निकटतम मित्रों और सहयोगियों को दिया जाने वाला एक सम्मान है और इसमें व्हाइट हाउस द्वारा छः महीने की सावधानी पूर्वक योजना शामिल होती है और ये अमेरिकी आतिथ्य का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करता है। मोदी की राजकीय यात्रा का महत्व क्या है, चलिए ये भी जानते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 21 से 24 जून को संयुक्त राज्य अमेरिका की राजकीय यात्रा पर हैं। राजकीय दौरे पर आमतौर मेजबान नेता का निमंत्रण पर होते हैं, जो इस मामले में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन है। राजकीय रात्रि भोज में जो राजकीय यात्रा का मुख्य आकर्षक है, बाइडेन और प्रथम महिला जिल बाइडेन एक भव्य आयोजन में व्हाइट हाउस में मोदी की मेजबानी करते हैं। जबकि बहुत से लोग राजकीय यात्रा और आकर्षक राजकीय रात्रि भोज को महज एक दिखावटी मामला मानते हैं। ये कार्यक्रम मेहमान नेता के देश के प्रति मेजबान के एक सम्मान की स्वीकृता के रूप में काम करता है। व्हाइट हाउस इतिहास के लिए रूबिनस्टीन नेशनल सेंटर, उन्होंने कहा, लेकिन बहुत कुछ ऐसा है जो न केवल आने वाले देश, उनकी संस्कृति और उनके आदर्शों के प्रति स्वीकृता और सम्मान दर्शाता है, बल्कि ये भी दिखाता है कि हमारे साझा विचार, लक्ष्य और उद्देश्य क्या हैं, जिनके लिए हम एकजुट होकर काम कर सकते हैं। द्विपक्षीय संबंध संयुक्त राज्य अमेरिका की राजकीय यात्रा से अतिथि नेता और उनके देश की प्रतिष्ठा भी बढ़ती है। और हमने जो देखा है, क्योंकि संयुक्त राज्य अमेरिका एक वैश्विक शक्ति बन गया है, वह ये है कि व्हाइट हाउस में आयोजित किए जाने वाला ये निमंत्रण कुछ ऐसा है जो बहुत प्रतिष्ठित है। अन्य देशों के कई नेता हैं जो जाना चाहते हैं व्हाइट हाउस के लिए, पर उनको मौका ही नहीं मिलता है। ये उनके लिए फायदेमंद है, न केवल घरेलू स्तर पर, उनकी राजनीतिक पूंजी के संदर्भ में भी, बल्कि अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भी ये उनके लिए बहुत ही फायदेमंद है। लोग ये पहचानने और स्वीकार करने लगते हैं कि इस व्यक्ति के पास काफ़ी छूट है। उनके साथ अच्छे संबंध प्रारंभ में अमेरिका राज्य के रात्रि भोज उतने भव्य नहीं थे जितने अब हैं, लेकिन जॉन एफ कैनेडी के राष्ट्रपति बनने के साथ ही इसमें बदलाव आना शुरू हो गया था। प्रतिष्ठित और भव्य कार्यक्रम के रूप में राजकीय रात्रि भोज का यह विकास संयुक्त राज्य अमेरिका के विश्व महाशक्ति के रूप में उदय के साथ हुआ। लेकिन जब हम कैनेडी प्रशासन में पहुंचते हैं तो उसका एक बड़ा हिस्सा खुद कैनेडी परिवार का है। वे इन अवसरों का उपयोग न केवल कूटनीति के लिए करते हैं, बल्कि अमेरिकी संस्कृति के कुछ बेहतरीन प्रदर्शन और प्रदर्शन के अवसर के रूप में करते हैं। और तब आप ये देखना शुरू कर रहे हैं कि आज हम आधुनिक राजकीय रात्रि भोज के बारे में क्या सोचते हैं।
अन्य चीज़ों में से एक जो उन्हें शामिल की है, जो अब आज राज आगम समारोह में एक केंद्रीय विशेषता है। उससे पहले राष्ट्रपति वास्तव में या तो हवाई अड्डे पर या ट्रेन स्टेशन पर जाकर राज्य के प्रमुख से मिलेंगे। ये कैनेडी प्रशासन का दौरान था। उन्हें राज आगमन समारोह के लिए पृष्ठभूमि के रूप में साउथ लॉन का अधिक उपयोग करने का निर्णय लिया, क्योंकि तब वह लोग तो आमंत्रित कर सकते थे। उन्हें डिप्लोमेटिक कोर के सदस्य, कांग्रेस के सदस्य और क्या बेहतर हो सकता था व्हाइट हाउस के दक्षिणी हिस्से की तुलना से संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति और राज्य के दौरे पर आने वाले प्रमुख के लिए पृष्ठभूमि अधिक उपयुक्त है। पीएम मोदी की राजकीय यात्रा के दौरान हमें क्या उम्मीद करनी चाहिए, चलिए इससे भी हम बता देते हैं कि इसमें हमारे देश का क्या लाभ है। मानक के अनुसार प्रधान नरेंद्र मोदी का व्हाइट हाउस में राष्ट्रपति जो बाइडेन द्वारा स्वागत किया गया। राज यात्रा के दिन व्हाइट हाउस में विशेष रूप से साउथ लॉन में एक राजकीय आगमन समारोह रखा गया। राष्ट्रपति और आने वाले राज प्रमुख टिप्पणियों का आदान प्रदान करते हुए भी नजर आए। वह संबंधित देशों के राष्ट्रगान सुना गया, अपने सैनिक की समीक्षा किया और फिर वह बातचीत के लिए व्हाइट हाउस के ओर रवाना हो गए और उस रात राजनीतिक आदान प्रदान हुई। उनके सम्मान में एक राजकीय रात्रि भोज आयोजित किया गया है और फिर वे राष्ट्रपति के आधिकारिक अतिथि गृह ब्लेयर हाउस में राष्ट्रपति और प्रथम महिला के रात्रिकालीन अतिथि के रूप में रात बिता देंगे। बाइडेन के साथ उनके मंत्रिमंडल के सदस्य और कांग्रेस के नेताओं सहित अमेरिकी राजनीतिक लोग भी शामिल होने की उम्मीद रही। व्हाइट हाउस में रिसेप्शन आयोजित करने का मतलब है कि राष्ट्रपति रिसेप्शन में डिप्लोमेटिक कोर के सदस्यों और कांग्रेस के सदस्यों को शामिल करते हैं, जबकि राजकीय रात्रि भोज परंपरागत रूप से व्हाइट हाउस के स्टेट डाइनिंग रूम में आयोजित किया जा रहा है। हाल के राष्ट्रपतियों ने अधिक मेहमानों को शामिल करने और कार्यक्रमों को भव्य बनाने के लिए इन कार्यक्रमों को व्हाइट हाउस के लॉन में आयोजित किया है। आमतौर पर इसमें लगभग 120 से 140 लोग शामिल होते हैं, लेकिन जैसा कि लोगों ने देखा है कि हाल के राजकीय रात्रि भोज में बहुत अधिक लोग शामिल हुए। बाइडेन ने हाल ही में एक राजकीय रात्रि भोज का आयोजन किया था जिसमें 300 से अधिक लोग शामिल हुए थे। पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा ने भी काफ़ी हद तक किया था। विकास के बारे में अगर हम बात करें तो हमने देखा है कि पिछले 20 वर्षों में क्या ये व्हाइट हाउस के अंदर अधिक पारंपरिक राज्य रात्रि भोज करने से दूर है। अब हम और अधिक देख रहे हैं कि व्हाइट हाउस के मैदान में राजकीय रात्रि भोज के लिए बाहरी स्थल के रूप में उपयोग किया जा रहा है।
बाइडेन और पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप दोनों ने भोजन कक्ष में बजाय व्हाइट हाउस के मैदान में राजकीय रात्रि भोज आयोजित किया है। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने अपना एक राजकीय रात्रि भोज राज गार्डन में किया था और बाइडेन ने भी ऐसा ही किया। दक्षिण लॉन के एक तंबू लगाया है कि ताकि वहां 300 से 400 लोगों इसमें शामिल होने के लिए आमंत्रित कर सके। एक रात्रि भोज का पिछले कुछ दशकों से राजकीय रात्रि भोज को आवृत्ति कम हो गई है, जो कि आने वाले नेता और उनके देश को दिए जाने वाले महत्व को उजागर करता है। दूसरी बात जो हमने देखी वह विशेष रूप से रीगन यानी कि जॉर्ज डब्ल्यू बुश और बिल क्लिंटन के साथ एक अंतर आया है, वह ये कि राजकीय रात्रि भोज उतनी आवृत्ति के साथ नहीं हो रहे हैं जितने वे थे, और फिर आप उन्हें बुश और क्लिंटन के साथ धीमा होता देखना शुरू करते हैं। और अब यह देखना आम हो गया है कि राष्ट्रपतियों के पास शायद 5 से 10 तक कहीं भी होते हैं। ये इस बात पर निर्भर करता है कि वे कार्यकाल में कितने कार्यकाल तक सेवा करते हैं। भारत के संदर्भ में कहा जाता है कि भारत एक महाशक्ति बनने जा रहा है, पर क्या मौजूदा हालात, विपक्ष और देश की बुद्धिजीवी इसको सिर्फ प्रचार का माध्यम बना रहे हैं? ऐसी तमाम जानकारी और खबरों के लिए देखते रहें NAZAR TODAY. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।